अजमेर में एक विवाहिता को शादी का झांसा देकर दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। आरोपी ने विवाहिता को बहला फुसलाकर अलग अलग जगह पर ले गया और उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए हैं। पीड़िता ने इस संबंध में गंज थाने में मुकदमा दर्ज करवाया है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। गंज थाना पुलिस के अनुसार थाना क्षेत्र की पीड़िता ने थाने पर उपस्थित होकर शिकायत दर्ज करवाई थी। बारह मार्च दो हज़ार बाईस को रात एक बजे उसके ससुराल में गजराज रावत नाम का व्यक्ति पहुंचा और उसे बहला फुसला कर अपनी धर्म की बहन के पास ले गया, जहां उसने दो से तीन दिन तक उसके साथ दुष्कर्म किया। पीड़िता का आरोप है कि उसके बाद वह उसे किसी होटल में ले गया और होटल के बाद किशनगढ़ में ले जाकर किराए के मकान में रखा था, जहां पर उसके साथ दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया है। पीड़िता ने बताया कि आरोपी गजराज रावत से जब उसकी मां ने उसे शादी के लिए कहा तो उसने मना कर दिया था। इसके बाद पीड़िता ने जब उसे घर बुलाया और शादी के लिए बोला तो आरोपी गजराज ने उसे शादी करने से इनकार कर दिया था। पीड़िता का आरोप है कि आरोपी द्वारा उसे बहला फुसलाकर महिला थाने में उसके पति के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज करवाया गया है। पुलिस ने पीड़िता की शिकायत पर दुष्कर्म की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है। मामले की जांच सी ओ रामअवतार द्वारा की जा रही है। सी ओ रामअवतार ने बताया कि पीड़िता का मेडिकल करवाने के साथ ही मुकदमा दर्ज कर जांच की जा रही है।